नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात करते रहते हैं जो भी व्यक्ति महत्वपूर्ण रहते हैं हमारे लिए, उनकी जीवनी यानी कि उनकी biography के बारे में हम लोग बात करते रहते हैं। जैसा कि हम लोग आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू से लगाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तक की सभी के जीवन परिचय के बारे में देख चुके हैं हम लोग। फिर आपके व्यक्ति जो भी चर्चित रहते हैं, जैसे किसी की मृत्यु हो रही है या फिर किसी को कोई प्राइज मिला हुआ है, तो उनके बारे में भी हम लोग बात करते रहते हैं। अब बात कर रहे थे हम लोग राष्ट्रपतियों के बारे में, तो आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से लगाकर हम लोग लास्ट क्लास में बात किए थे आर वेंकट रमन साहब के बारे में। आज बात करेंगे आपके नौवें राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा साहब के बारे में। ठीक है, इनका एक जीवन परिचय हम लोग देखेंगे। तो कई लोग पिछली बार बता पूछ रहे थे कि सर राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, तो इसके बारे में हम लोग पीछे भी बात कर चुके हैं, फिर भी बता देता हूँ कि जो आपके विधायक होते हैं, फिर आपके लोकसभा सदस्य होते हैं और आपके राज्यसभा सदस्य होते हैं, ये तीनों मिलकर राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। याद रखिए, निर्वाचित सदस्य केवल भाग लेते हैं, मनोनीत सदस्य इसमें भाग नहीं लेते हैं। एक बात हमेशा याद रखिए, ठीक है। तो आपके जो विधायक हैं, फिर आपके राज्यसभा सदस्य और प्लस लोकसभा सदस्य, ये तीनों राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। ठीक है, तो ये हैं आपके शंकर दयाल शर्मा साहब। देख लीजिए पिक्चर्स स्क्रीन पर आपको दिख रही होगी। शंकर दयाल शर्मा भारत के नौवें राष्ट्रपति थे। वे एक स्कॉलर भी थे जिनके पास बहुत अच्छी शैक्षिक योग्यता भी रही है। किसके पास? शंकर दयाल शर्मा साहब के पास। वे एक महान पत्रकार भी रहे जिन्होंने साहित्य, इतिहास आदि अनेक विषयों में लिखा है था। इसके साथ ही शंकर दयाल दयाल की स्वतंत्रता की लड़ाई में भी सक्रिय रहे हैं। देश के राजनेता होने के नाते इन्होंने शिक्षा, कानून व लोक निर्माण के लिए अनेक कार्य भी किए। राष्ट्रपति बनने से पहले इन्होंने देश के दूसरे बड़े पदों की को भी संभाला है। अगर इनके हम लोग पूरा नाम की बात करें तो इनका पूरा नाम है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। इनका जन्म होता है उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ अठारह को। कब होता है इनका जन्म? उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ अठारह को। कहाँ होता है? भोपाल, मध्य प्रदेश में, एमपी में। जैसा कि आपको पता होगा कि भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है।
इनकी जो माता का नाम था सुभद्रा शर्मा और पिता का नाम था खुशीलाल शर्मा। इनकी पत्नी जिनसे शादी हुई थी उनका नाम था बिमला शर्मा। इनके दो बेटे थे और एक बेटी थी। ठीक है। इनकी अगर राजनीतिक पार्टी की बात करें तो कांग्रेस पार्टी के ये सदस्य रहे हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। और इनकी मृत्यु की बात करें तो इनकी मृत्यु होती छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को नई दिल्ली में। ये इनके बारे में एक सामान्य परिचय था। अब चलते हैं हम लोग डिटेल से, विस्तार से जानते हैं इनके सफ़र के, जीवन के सफ़र के बारे में। स्वतंत्र भारत के नौवें राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा साहब का जन्म होता है नौ उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ अठारह को मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में। इनके पिता का नाम खुशीलाल शर्मा और माता का नाम सुभद्रा शर्मा था। शंकर दयाल जी ने अपनी शिक्षा देश एवं विदेश की यूनिवर्सिटी से पूरी की थी। का यानी कि ये देश में भी पढ़े हैं, उसके बाद विदेश भी गए हैं पढ़ने के लिए। ठीक है। शंकर दयाल शर्मा ने शिक्षा की शुरुआत सेंट जॉन कॉलेज से की थी। इसके बाद उन्होंने आगरा यूनिवर्सिटी और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से भी शिक्षा ग्रहण की थी। लॉ की पढ़ाई के लिए लखनऊ यूनिवर्सिटी भी चले गए थे। कहाँ? यूनिवर्सिटी लखनऊ। शिक्षा के प्रति लगन के चलते शंकर दयाल जी पीएचडी करने के लिए Fitz William college Cambridge university भी गए। समझ रहे हैं? मुझे लगता है अपना देश तो पूरा घूम ही लिया इन्होंने, विदेश भी नहीं छोड़ा। देख रहे हैं, Saint John college John college से इनकी पढ़ाई शुरू होती है, फिर आगरा यूनिवर्सिटी चले जाते हैं, फिर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, फिर आपका लखनऊ यूनिवर्सिटी, उसके बाद पीएचडी के लिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी चले जाते हैं। इसके बाद उन्होंने लंदन यूनिवर्सिटी से सार्वजनिक प्रशासन में डिप्लोमा किया। इतनी शिक्षा ग्रहण करने के बाद भी डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी यहाँ रुके नहीं, मतलब यहाँ भी इनका मन नहीं भरा, तो उन्होंने लखनऊ यूनिवर्सिटी में नौ साल तक लॉ की शिक्षा दी और वहाँ प्रोफेसर रहे। इसके बाद भी लंदन चले गए और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में भी उन्होंने बच्चों को लॉ की शिक्षा दी। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी सिर्फ पढ़ाई में ही आगे नहीं थे, वे खूल खेल कूद में भी हमेशा आगे रहते थे। पता है आपको एक बात कि मेरे एक सर थे, थे क्या अभी भी हैं, लेकिन अब मेरे मतलब बात मात नहीं होती इसलिए पता नहीं होंगे, अच्छे कुशल होंगे, भगवान से यही दुआ करता हूँ। लेकिन पता है वो एक शब्द बोला करते थे कि कभी बच्चे को प्रेशर नहीं डालना चाहिए कि दो तीन साल का हुआ ना और स्कूल भेजने लगे, उसका दिमाग खुलने देना चाहिए हमें। पाँच छः साल तक तो उससे बच्चे को जो करना है, उसे मस्ती करना है, खेलना कूदना है, करने देना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है, दिमाग खुलता है। और आप समझ सकते हैं कि एक रटने वाला बच्चा जो शुरू में हो सकता है कि ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, पढ़ने में नंबर लाता हो अच्छा, लेकिन ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाएगा वो। और आपने देखा होगा जो अभी तक आपके जो भी वैज्ञानिक हुए, जिन्होंने भी कुछ किया है इतिहास में, वो वही लोग हैं या तो सबसे बड़े फेलियर हैं या फिर उनका दिमाग हर तरह के कामों में चलता था। समझ रहे हैं आप लोग? तो अपने बच्चों पर इतना भी प्रेशर मत डाला करिएगा वो डिप्रेशन में चले जाएं और उसी तरह वो ज़िंदगी जीने लगें, कुछ पता ही ना चले उन्हें। ठीक है। वे एक अच्छे धावक और तैराक भी थे। डॉक्टर शर्मा जी ने पत्रकारिता में भी अपना हाथ आजमाया था। उन्होंने कविता, इतिहास, कला, संस्कृति, दर्शन, साहित्य और विभिन्न धर्मों के बारे में बहुत से लेख भी लिखे थे। अपनी पढ़ाई के समय और उसके बाद जब वे शिक्षक थे तो उसी समय से उन्होंने स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए अंग्रेजों के विरुद्ध आवाज़ उठानी शुरू कर दी थी, यानी कि ये अंग्रेजों के विरुद्ध भी थे। अगर हम लोग डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा साहब का राजनीतिक सफर की बात करें तो राजनीति में इनका करियर कैसा रहा, तो डॉक्टर शंकर दयाल दयाल जी राजनीतिक सफर की शुरुआत उन्नीस सौ चालीस में हुई, जब उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया और कांग्रेस पार्टी की सदस्य सदस्य बने। ये वो पार्टी थी जिसके अंदर रहकर उन्होंने स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए बहुत सारी लड़ाइयाँ भी लड़ी, बहुत से आंदोलनों में हिस्सा भी लिया। इसके साथ ही कई चुनाव लड़े और जीतकर उच्च पद में विराजमान रहे। आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ चालीस से ही आपका हर तरह का आंदोलन एक ताकतवर आंदोलन बनता जा रहा था। भारत छोड़ो आंदोलन हो गया उन्नीस सौ बयालीस में, और तब जाके उन्नीस सौ सैंतालीस में आपके देश को आज़ादी मिल गई। वे अपने जीवन के अंत तक इस पार्टी के प्रति बहुत ईमानदार रहे। किसके? कांग्रेस के। उन्होंने इसका साथ कभी नहीं छोड़ा। उन्नीस सौ बयालीस में महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए भारत छोड़ो आंदोलन में डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी की महत्वपूर्ण भूमिका थी।
भारत की आज़ादी के बाद शंकर दयाल शर्मा जी ने भोपाल के नवाब से एक अलग इकाई के रूप में भोपाल रियासत बनाने की अपनी इच्छा प्रकट की थी। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि जब हमारा देश आज़ाद हो रहा था तो हमारे यहाँ पाँच सौ पैंसठ के करीब रियासतें हुआ करती थी। तो ये भोपाल भी उसी रियासत में से थी कि अलग होना चाह रही थी। जिस तरह आपका जम्मू कश्मीर जूनागढ़ था, इसी तरह आपका हैदराबाद, इसी तरह भोपाल भी अलग होने की फिराक में था। लेकिन किसी तरह से बल आपने देखा है कि भोपाल को भी भारत में ही मिला दिया। सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत बड़ा योगदान रहा है इस मामले में। वरना आप सोचते कि भोपाल अगर आपको एम पी जाना है तो परमिट लेना होता है, यानी कि वीज़ा लेना पड़ता। हैदराबाद जा रहे हैं तो भी परमिट लेना पड़ता, वीज़ा। और फिर उसके बाद जूनागढ़ जाना होता तब भी आपको वीज़ा लेना पड़ता था। तो मुझे लगता है कि आप देश का भ्रमण करते तो कहते कि चार पांच देशों से मैं घूम कर आ रहा हूँ, समझ रहे हैं। वे चाहते से भोपाल में नवाब का शासन का अब खत्म हो जाए, यानी कि उनकी दिली ख्वाहिश थी कि भोपाल में जो नवाब का शासन था एक खत्म हो जाए। शर्मा जी ने दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस में नवाब के खिलाफ जनता आंदोलन का नेतृत्व किया, जिसके लिए उन्होंने उन्हें गिरफ्तार भी किया गया और तेईस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को शर्मा जी को सार्वजनिक बैठकों पर प्रतिबंध का उल्लंघन करने के लिए आठ महीने की कैद की सजा भी सुनाई गई। लेकिन जनता के दबाव के चलते तीस अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नवाब लोगों ने भारतीय संघ में विलय के लिए समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए। यहाँ से नवाबों का खात्मा शुरू होता है। फिर आपका उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ बावन तक डॉक्टर शंकर दयाल जी भोपाल कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बने। उसके बाद उन्नीस सौ बावन में ही कांग्रेस का प्रतिनिधित्व करते हुए वे भोपाल के मुख्यमंत्री भी बन गए। उन्नीस सौ छप्पन तक इस पद पर बने रहे। उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकहत्तर तक शंकर जी डॉक्टर शंकर जी मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य भी रहे। इन सालों के अंदर कांग्रेस पार्टी के नेता के तौर पर डॉक्टर डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी ने इंदिरा गांधी का बहुत सहयोग किया और उन्नीस सौ उनसठ में जब कराची में प्राइमरी व सेकेंडरी शिक्षा के लिए यूनेस्को की बैठक हुई तब डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ने ही भारत की तरफ से इसका प्रतिनिधित्व भी किया था।
जब इंदिरा गांधी जी की सरकार आई तब उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक वे कैबिनेट में संचार मंत्री भी रहे। कब तक? उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक कैबिनेट में संचार मंत्री रहे। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी दो बार यानी कि उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ अस्सी में लोकसभा सीट के लिए भोपाल से खड़े हुए। दोनों बार ही इन्हें सफलता प्राप्त हुई। इस तरह वे दिल्ली पहुंच संसद पहुंच गए। इसके बाद सबसे पहले उन्नीस सौ चौरासी में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल बन गए। अक्सर आप लोग देखते हैं कि जब कोई नेता बूढ़ा हो जाता है या रिटायरमेंट हो जाती एज आ जाती है तो उसे राज्यपाल बना दिया जाता है, या फिर वो कहीं चुनाव जीतने लायक ना रहा हो तो उसे भी आप लोग ने देखा होगा कि राज्यपाल बना दिया जाता है। किरण बेदी के मामले में आप देख सकते हैं कि जब दिल्ली का विधानसभा चुनाव भी नहीं जीती तो उन्हें राज्यपाल बना दिया गया। इसी दौरान दिल्ली में रह रहे उनकी बेटी गीतांजलि और दामाद ललित मैकन को मैकन जो कि एक राजनेता थे, उन्हें सिख उग्रवादियों ने मार डाला। इसके बाद शंकर जी ने आंध्र प्रदेश से राज्यपाल पद को छोड़ दिया और उन्नीस सौ पचासी में पंजाब के राज्यपाल बन गए। इस समय भारत सरकार और सिख उग्रवादियों के बीच हिंसा छिड़ी हुई थी। ये बहुत बुरी तरह से इसमें प्रभावित हुए लोग। कहते हैं दो हज़ार तीन हज़ार के करीब इसमें मौत के मुँह में चले गए थे लोग। समझ रहे हैं आप लोग। दिल्ली में ही आपके सिखों को बहुत बुरी तरह से मारा गया। ये आपकी उन्नीस सौ चौरासी की बात की बात थी, इंदिरा गांधी के मरने के बाद की बात है। आपने सुना होगा कि इंदिरा गांधी के जो बॉडीगार्ड थे उन्हीं ने उन्हें गोली मार दी थी। वो सिख थे जो उनके गार्ड थे। आखिर में उन्नीस सौ छियासी में डॉक्टर शंकर दयाल जी महाराष्ट्र के राज्यपाल रहे। तो पहले आंध्र प्रदेश के, फिर उसके बाद पंजाब के, और उसके बाद आपके महाराष्ट्र के। वे उन्नीस सौ सत्तासी में तब तक वहाँ के राज्यपाल रहे जब तक कि उन्हें देश का राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति नहीं बना दिया गया। उन्नीस सौ सतासी में वे उपराष्ट्रपति के साथ साथ डॉक्टर शंकर जी राज्यसभा के अध्यक्ष भी रहे। राज्यसभा के अध्यक्ष भी रहे। एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए, जो आपका उपराष्ट्रपति होता है वही राज्यपाल का राज्यसभा का सभापति होता है, लेकिन ये राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। ये आपने कई बार पूछ लिया गया क्वेश्चंस।
क्योंकि आपने देखा होगा कि लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो लोकसभा का सदस्य होता है, लेकिन राज्यसभा का जो सभापति होता है वो उपराष्ट्रपति होता है और उपराष्ट्रपति आपका राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। ठीक है, उपराष्ट्रपति पद पर वे पाँच साल तक विराजमान रहे। इसके बाद उन्नीस सौ बानवे में जब आर वेंकटरमन का कार्यकाल समाप्त हुआ तब डॉक्टर शंकर दयाल जी को राष्ट्रपति पद से नवाजा गया और उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ संतानवे तक शंकर दयाल शर्मा जी हमारे राष्ट्रपति पद पर कारगर रहे, यानी कि हमारे राष्ट्रपति रहे। अगर हम लोग डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा को मिले सम्मानों यानी कि अवार्ड की बात करें तो सिंगेरी सिंगेरी की शंकराचार्य ने डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा को राष्ट्र रत्नम की उपाधि दी थी। इंटरनेशनल बार एसोसिएशन ने कानून की पढ़ाई और उसके योगदान के लिए डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा को the living legend of law के अवार्ड से सम्मानित किया था। इसके अलावा डॉक्टर शंकर को देश के बड़े कॉलेजों के द्वारा डॉक्टरेट की उपाधि भी प्रदान की गई। इसके साथ ही उन्हें गोल्ड मेडल से भी सम्मानित किया गया। तो इनके अवार्ड थे। अब हम लोग डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा साहब के अंतिम सफर पर चलते हैं। अपने जीवन के आखिरी पाँच सालों में दयाल जी को स्वास्थ्य संबंधी बहुत परेशानियां हुई और छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को दिल का दौरा पड़ने के कारण डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी का देहांत हो गया। उनका दाह संस्कार दिल्ली में विजय घाट के पास कर्म भूमि में हुआ था। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा जी एक गंभीर व्यक्तित्व, संजीदा, प्रतिबद्ध रहने वाले थे। वे अपने कामों को पूरे लगन और समय पर पूरा करते थे। समझ रहे हैं आप लोग, ये सफर रहा है आपका शंकर दयाल शर्मा साहब का। तो ये थे आपके नौवें राष्ट्रपति। आगे हम लोग बात करेंगे आपके अगले राष्ट्रपति के बारे में। कौन है आपके अगले राष्ट्रपति? के आर नारायण साहब के बारे में। ठीक है, ये आपके प्रथम मलयाली व्यक्ति थे के आर नारायण और प्रथम दलित दलित राष्ट्रपति भी थे। तो इनके बारे में भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है।